साथ्यों, 21 सदी का आज का युवा अपनी व्यवस्ताएं, अपनी दुनिया खुद अपने हिसाब से बनाना चाहता है। इसलिए उसे एक्स्पोजर चाहिए, उसे पुराने बंधनों पिंजरों से मुक्ति चाहिए। आप देखिए, आज छोटे छोटे गाउं से, कस्पों से निकले वाले युवा, कैसे कैसे कमाल कर रहे हैं। इनी दूर दराज इलाकों और सामान्य परिवारों से आने वाले युवा, आज टोक्यो ओलिम्पिक्स में देश का जंडा बुलंद कर रहे हैं। भारत को नई पहचान दे रहे हैं। ऐसे ही करोड़ युवा, आज अलग-अलग शेत्रों में असाधरन काम कर रहे हैं। असाधरन लक्षों की नीव रख रहे हैं। कोई कला और संस्कृति के शेत्र में पुरातन और आधुनिक के फ्यूजन से नई विधाओं को जन्म दे रहा है। कोई रोबोटिक्स के खेत्र में कभी साइफाई मानी जाने वाली कलपनाओं को हकिकत में बदल रहा है। कोई आर्टिफिशल इंट्रिजन्स के खेत्र में मानमियक शम्ताओं को नई उचाई दे रहा है। तो कोई मशीन लर्निंग में नए माइलस्टों की तैयारी कर रहा है। यानि हर ठेत्र में भारत के युवा अपना पर्चम लहराने के लिए आगे बढ़ रहे हैं। यही युवा भारत के स्टार्ट अप इको सिस्टिम को रिवर्शनलाइज कर रहे हैं। इंडिस्ट्री 4.0 में भारत के नित्रुत्व को कैयार कर रहे हैं। और डिजिटल इलिया को नई गति दे रहे हैं। अब कल्पना करिए। इस युवा पीडी को जब इनके सपनों के अनुरूप बातावरन मिलेगा, तो इतनी शक्ती कितनी जादा बढ़ जाएगी। और इसलिए नई राष्टिय शिक्षानीती युवाओं को ये विश्वात दिलाती हैं। कि देश अब पूरी तरह से उनके साथ हैं। उनके हौसलों के साथ है। जिस आर्टिफिशल इंटलिजन्स के प्रोग्रेम को अभी लॉंच किया गया है। वो भी हमारे युवाओं को फ्यूचर ओरियेंटेड बनाएगा। AI-driven economy के रास्ते खोलेगा। शिक्षा में ये digital revolution पूरे देश में एक साथ आए। गाउं, शहर, सब समान रुप से digital learning से जुड़े इसका भी ख्यास, ख्याल रखा गया है। National Digital Education Architecture यानी NDR और National Education Technology Forum NETF इस दिशा में पूरे देश में digital और technological framework उपलब्द कराने में एहम भूमी का निभाएंगे। युवा मन जिस दिशा में भी सोचना चाहे। खुले आकास में जैसे उड़दा चाहे। देश की नई शिच्छा व्यवत्ता उसे बैसे ही अवसर उपलब्द कराएगी। झाल